क्रिप्टो मार्केट में एक भारी करेक्शन आ चुका है। बिटकॉइन तो फॉल करा ही करा है बट ऑल्ट कॉइन उससे भी बुरा फॉल करा है। इसके पीछे रीजन बहुत ही सिंपल है कि ऑल्ट कॉइन डोमिनेंस जो मैंने आपको बताया था कि रिटेस्ट करने आ सकता है, वो यहाँ पे आ चुका है एंड बिटकॉइन डोमिनेंस हमें पंप करता हुआ दिखा था। अब इस चीज़ को मैं थोड़ा और एक्सप्लेन करूँगा। साथ ही साथ बात करेंगे ऐसे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में जो इस डंप के अंदर बहुत सस्ते मिल रहे हैं एंड जिनको उठा लेना चाहिए। एंड काफी लोगों को ये कंफ्यूजन है क्या बुल रन एंड हो चुका है, क्या ये बाइंग का मौका है या अभी और क्रैश आएगा, तो उसकी भी क्लैरिटी आज आपको मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप लोगों की डिमांड पे, आप लोगों की रिक्वेस्ट पे बनाई है, तो मेक श्योर लास्ट तक वीडियो को देखना। आप लोगों ने मिस कर दी तो बाद में आप ही पछताने वाले हो। तो सबसे पहले स्टार्ट करें कि बिटकॉइन क्रैश एकदम से हमें क्यों करता हुआ दिखा। तो देखो नॉर्मल करेक्शन तो हर बुल मार्केट के अंदर आते हैं। अगर आप बिटकॉइन की हिस्ट्री चार्ट देखते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये 2021 वाला बुल रन है, जहाँ पे प्राइस ऊपर जाता है, यहाँ पे ऑलमोस्ट 20 से 25% का करेक्शन लेता है। प्राइस ऊपर जाता है, रैली करता है, ऑलमोस्ट यहाँ पे 20% का करेक्शन लेता है। प्राइस ऊपर जाता है, रैली करता है, ऑलमोस्ट यहाँ पे 16% के करेक्शन लेता है। तो ये करेक्शन तो हमें देखने को मिलते हैं, हर बार देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि नया आया है, क्योंकि कभी भी मार्केट सीधे इस टाइप से नहीं चलती, हमेशा मार्केट जिगजैग मूवमेंट में चलती है, भले ही वो मार्केट फॉल कर रही हो या मार्केट ऊपर जा रही हो। तो देखो ये करेक्शन जैसे यहाँ पे 2021 के अंदर आए थे, वैसे ही एक करेक्शन हमें देखने को मिला है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि यहाँ पे एंड हो चुका है। इवन करेक्शन को अच्छा माना जाता है क्योंकि करेक्शन आने के बाद जो अगला टॉप लगता है वो प्रीवियस से काफी ज्यादा हाई होता है। अब देखो इस टाइप का करेक्शन तो इस बार भी आ चुका है, बट आप लोगों में से ज्यादातर लोगों का सवाल एक ही है समय पे कि कितना करेक्शन और आएगा या कितना कैश और आएगा। तो देखो एक चीज को आप दिमाग में बिठा लो, कभी भी आप बिटकॉइन का या किसी क्रिप्टो का, किसी स्टॉक का आप टॉप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, ना ही आप बॉटम प्रिडिक्ट कर सकते हो। तो ऑल ओवर कितना करेक्शन आएगा ये किसी को नहीं पता है, सब अपना अंदाजा यहाँ पे जरूर बता देंगे, बट एग्जैक्टली किसी को नहीं पता होता, सब प्रोबेबिलिटी बता सकते हैं आपको। वैसे ही मैं आपको बता देता हूँ, मेरे हिसाब से शायद 5% का या 10% का मैक्सिमम करेक्शन और अभी यहाँ से आ सकता है। उसके बाद रिकवरी हमें देखने को मिलनी चाहिए according to altcoin dominance and according to bitcoin dominance. आगे देखो मार्केट है, मार्केट के अंदर कोई भी चीज पॉसिबल हो सकती है, तो कहाँ तक मार्केट करेगी उसका कोई यहाँ पे प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। बट एक चीज मैं प्रिडिक्ट कर सकता हूँ कि अगर यहाँ पे एवरेज हम कर लें तो ऑल ओवर आने वाले छह महीने बहुत इंपॉर्टेंट रह सकते हैं ऑल्ट कॉइन्स के लिए, जहां पे पैसा बनाया जा सकता है। अगर इस डंप के अंदर आपने एक्युमुलेशन कर ली, अच्छे से ऑल्ट कॉइन्स को अच्छे लेवल्स के ऊपर बाय कर लिया, अच्छे ऑल्ट कॉइन्स को बाय कर लिया, तो कहीं ना कहीं जो आप बाइंग एक ढूंढ रहे थे मार्केट के अंदर कि भाई बाइंग मिल जाए, नीचे आ जाए, बाइंग मिल जाए, वो अपॉर्चुनिटी हो सकती है। एंड इसके बाद शायद दोबारा आपको मौका नहीं मिले, फिर आप यही कहोगे यार काश उस समय पर खरीद लिया होता। बाकी कौन से ऑल्ट कॉइन को खरीदना है, कौन से लेवल पर खरीदना है, वो अभी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। फिलहाल मैं आपको समझा रहा था कि किस हिसाब से हिस्ट्री बिटकॉइन की रही है एंड किस हिसाब से ये करेक्शन हमें देखने को मिलता है। बाकी ऑल ओवर जो मार्केट के अंदर न्यूज चल रही है उनके अकॉर्डिंग ये क्रैश क्यों आया मैं आपको बताता हूँ। एक बहुत ही फेमस बेसिकली मेरे दोस्त भी हैं क्रिप्टो विद खान, काफी अच्छे आर्टिकल लिखते हैं ट्विटर के ऊपर ये, इन्होंने यहाँ पे बहुत अच्छे से समझाया है कि ये क्रैश हमें क्यों देखने को मिला है। तो यहाँ पे हुआ क्या, जो सुंदर पिचाई जी हैं जो कि गूगल के सीईओ हैं, आप में से ज़्यादातर लोग इनको जानते होंगे, इंडिया के हैं क्योंकि ये, इन्होंने ना एक नया विलो नाम का बेसिकली एक क्वांटम कंप्यूटिंग चिप इंट्रोड्यूस करा है, जो कि यहाँ पे उस प्रॉब्लम को 5 मिनट से कम में सॉल्व कर सकता है, जो नॉर्मली अगर हम बात करें तो यहाँ पे इतने सारे ईयर्स लग जाते थे सॉल्व करने में। नाउ इस चिप को जैसे इंट्रोड्यूस करा गया तो जो भी नॉन क्रिप्टो बिलीवर्स हैं वो यहाँ पे फड यहाँ पे उन्होंने फैलाना स्टार्ट कर दिया कि बेसिकली होगा क्या, जब ये क्वांटम कंप्यूटिंग चिप जब यहाँ पर रिलीज करी जाएगी तो यहाँ पे बिटकॉइन का जो कंप्यूटिंग सिस्टम है, बिटकॉइन की जो सिक्योरिटी है, उसको ये क्रैक कर सकते हैं। उसको अगर क्रैक कर दिया तो यहाँ पे जो आपके क्रिप्टो वॉलेट के अंदर एसेट होते हैं वो सेफ नहीं रहेंगे। बट बाद में जब इसका आंसर ढूंढा गया तो ऐसा पता चला कि ऐसा होना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बिटकॉइन की सिक्योरिटी उससे कहीं ज्यादा हमें देखने को मिलती है। नॉइस टॉपिक के ऊपर आपको बहुत सारे ट्वीट्स भी देखने को मिल जाएंगे। Google Willow quantum versus bitcoin encryption, यहाँ पे बहुत सारा एक डिबेट टाइप स्टार्ट हो गई, जो कि अभी कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि ऑल ओवर बिटकॉइन के लिए सेफ साइड है, बस एक फड ये फैलाया जा रहा था। एंड इस टाइप के फड मार्केट के अंदर आते रहते हैं, क्योंकि जब भी किसी बड़े प्लेयर को मार्केट के अंदर एंटर होना होता है, उसको खरीदना होता है, तो वो कभी भी ओवर वैल्यू में नहीं खरीदता, वो कोई ना कोई ऐसा फंड स्प्रेड करता है जिस वजह से यहाँ पर उसको खरीदने का मौका मिले। फिलहाल के लिए अगर हम बात करते हैं फियर ऑफ ग्रीड की, तो वो 78 के ऊपर चल रहा है, जो अभी भी एक्सट्रीम ग्रीड कंडीशन में है। मेरे हिसाब से 70 के अंदर ये जाता है तो एक ज़्यादा अच्छा ऑप्शन रहेगा बाय करने का। बाकी अभी भी अगर आप बाइंग अपनी स्टार्ट करते हो तो it can be a good option. And मैं आपको एक चीज़ तो पहले ही बता चुका हूँ कि एक्सट्रीम ग्रीड कंडीशन जो होती है वो सेलिंग करने का होती है, ना कि बाइंग करने की। तो अगर आप इसके हिसाब से बाइंग करते हुए आ रहे थे, अगर आपने जब ये थर्टी पे था, that means जब बिटकॉइन साठ हज़ार डॉलर पे था तब बाइंग करी थी, तो कहीं ना कहीं इसके अकॉर्डिंग एक सेल सिग्नल इस समय मिल रहा है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को। लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हो अभी हम बुल रन के अंदर हैं, तो कहीं ना कहीं ऑल्ट कॉइन्स में अभी बहुत ज़्यादा ग्रोथ आनी बाकी है। तो उसी चीज़ को थोड़ा मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ एंड ये समझने की कोशिश करते हैं कि कौन से ऑल्ट कॉइन को कौन से लेवल पर बाय करा जा सकता है। तो बात करें इथेरियम की, तो इथेरियम के लिए अभी three thousand four hundred thirty nine dollar बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां से रिकवरी की उम्मीद मेरे हिसाब से काफी ज़्यादा रह सकती है। नेक्स्ट हमारे पास गाला कॉइन आया था, जिसने ये वाले इंपॉर्टेंट एरिया को तो ब्रेक कर दिया है। यहाँ से एक जंप भी हमें देखने को मिला, जो कि अगर आपने लिमिट ऑर्डर लगाया होगा तो आपने क्विक प्रॉफिट बनाया होगा। फिलहाल के लिए यहाँ पे गाला कॉइन के लिए जो इंपॉर्टेंट एरिया है वो 0.036 का हमें देखने को मिलता है, जहां से एक फास्ट रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है। बाकी according to four hour chart अगर आप गाला कॉइन को देखते हो तो अभी बेयरिश दिख रहा है एंड चांसेस are high कि यहाँ से गाला और फॉल करता हुआ हमें दिख जाए। नेक्स्ट हमारे पास बीएनबी कॉइन है, जो फोर आवर चार्ट के अंदर बेयरिश देखने को मिल रहा है, बट डेली चार्ट के अकॉर्डिंग अगर आप इसको देखते हो तो यहाँ पे इसके अंदर जो बाइंग बनती है, अगर आपको लॉन्ग टर्म बाइंग करनी है, वो 600 से 650 डॉलर के बीच में बनाई जा सकती है। उसके बाद आईएनजे है, जो काफ़ी अच्छे सपोर्ट एरिया के ऊपर है, यहाँ पे स्पॉट बाइंग करी जा सकती है। लॉन्ग ट्रेड लेना रिस्क रहेगा बट स्पॉट बाइंग हम कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट बाइंग एरिया जो इसका रहेगा वो ट्वेंटी थ्री डॉलर के आसपास हमें देखने को मिलता है। फिर चेन लिंक है जो काफ़ी बुलिश रहा था इस बुल रन के अंदर, अभी करंटली एक अच्छा सपोर्ट के ऊपर यहाँ से रिकवरी आ सकती है। बाकी इसका नेक्स्ट बाइंग एरिया 16.69 के आसपास रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास एफटीएम कॉइन है, जो कि अगर वन डॉलर के अंदर मिल जाता है तो it can be a good buy, वहां से काफी बुलिश हमें एफटीएम देखने को मिल सकता है। फिर नियर प्रोटोकॉल है जो अच्छे सपोर्ट के ऊपर है, छह डॉलर पर बुरा नहीं है। मैंने पर्सनली आठ डॉलर के आसपास सेल करा था, तो मैं छह डॉलर पे बाय करने जाऊंगा एंड मेरा नेक्स्ट बाइंग एरिया इसके अंदर फाइव पॉइंट फाइव डॉलर के आसपास का रहेगा। उसके बाद सी कॉइन हमारे पास आ जाता है, जो कि अच्छे सपोर्ट के ऊपर है, यहाँ पे भी बाइंग बना सकते हैं स्पॉट के अंदर, बट अगर आपको बेटर बाइंग लेनी है, सेफ बाइंग लेनी है तो जीरो पॉइंट फाइव डॉलर के अंदर मिलता है तो ज़्यादा बेटर रहेगा। उसके बाद लाइट कॉइन हमारे पास आ जाता है, जो वैसे तो अच्छे सपोर्ट के ऊपर है, मैंने पर्सनली स्पॉट बाइंग ले ली है, लेकिन अगर आपको हंड्रेड डॉलर या एटी थ्री डॉलर इन दो एरियाज के ऊपर मिलता है तो लॉन्ग टर्म के लिए काफी अच्छी बाइंग आपको मिल सकती है, तो लिमिट ऑर्डर लगा के छोड़ देना।
फिर टी आर एक्स आ जाता है, जो वैसे तो अच्छे सपोर्ट के ऊपर है, यहाँ से रिकवरी आ सकती है, बट इसका नेक्स्ट सपोर्ट एरिया 0.21 के आसपास हमें देखने को मिलता है, जहाँ से अच्छी रिकवरी ये दिखा सकता है। तो मार्केट क्रैश जरूर करिए, बट इस चीज़ को देखने के दो नजरिए हैं। पहला नजरिया ये है कि हमें बहुत सस्ते कॉइन इस समय मिल रहे हैं, जो हमें इस समय पे ओवर वैल्यू में मिल रहे हैं कुछ दिन पहले कॉइन, वही हमें चालीस परसेंट डिस्काउंट, तीस परसेंट डिस्काउंट, बीस परसेंट डिस्काउंट में मिल रहे हैं, और इथेरियम जैसे कॉइन दस पंद्रह परसेंट डिस्काउंट में आ चुके हैं। तो आप सोचो बाकी का क्या हाल हुआ होगा। दूसरा नजरिया इस चीज़ को देखने का ये है कि यार देखो मार्केट क्रैश कर गई है, हमारा जो प्रॉफिट चल रहे थे वो लॉस में आ चुके हैं, तो वो गलती आपकी है। अगर आप प्रॉफिट बुक नहीं करोगे तो आप कहीं ना कहीं एक दिन लॉस में दोबारा से जरूर जाओगे। अगर लालच रखोगे तो लॉस में जाओगे एक ना एक दिन। इसलिए मैं बोलता हूँ टारगेट प्राइस पहले से सेट करके रखा करो, जब भी पचास परसेंट प्रॉफिट हो, जब भी टू एक्स प्रॉफिट हो, वहाँ पे बुक कर लो। बहुत दिनों से मैं आपको बताता भी आ रहा था, एक वीडियो भी बनाई थी जहाँ पे मैंने आपको बिटकॉइन के टारगेट के बारे में डिस्कशन करा था, ये देख सकते हो। एंड यहाँ पे मैंने आपको बताया था किस तरीके से एग्जिट लेना है। बाकी देखो इस टाइप के फंड्स तो मार्केट के अंदर आते रहेंगे, इस टाइप की लिक्विडेशन भी मार्केट के अंदर होती रहेंगी। अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो तो ज़्यादा होल्ड करने की जरूरत नहीं है इस टाइप की लिक्विडेशन, क्योंकि मार्केट में बार बार आएगी। उससे बचने का यही तरीका है कि जब भी प्रॉफिट हो तो प्रॉफिट अच्छे से बुक करो, ज़्यादा होल्ड मत करो फ्यूचर ट्रेडिंग में। बाकी अगर आप स्पॉट के अंदर होल्ड करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर आप अभी भी करंटली बाइंग कर सकते हो, because यहाँ पे भी अगर आप बाइंग स्टार्ट करोगे करना, जैसे I N G के अंदर मैं लेवल्स की बात करूँ तो अगर मैं सत्ताईस डॉलर पे एक बाइंग लेता हूँ, एक तेईस डॉलर के आसपास लेता हूँ, तो अगली बाइंग मैं यहाँ पे सत्रह अट्ठारह डॉलर में ले सकता हूँ। इस तरीके से मैं बाइंग करूँगा, यानी कि किसी भी कॉइन को इस समय पर बाई करो तो एवरेज करना, ताकि दो तीन बाइंग एटलीस्ट उसके अंदर आप ले पाओ। एंड अगर आपने दो तीन बाइंग उस कॉइन के अंदर लेनी तो आप इन the end एक अच्छा प्रॉफिट बना के निकल जाओगे, मार्केट जैसे ही रिकवर करेगी। एंड मार्केट रिकवर करती है, ये आपने देख लिया होगा पिछले दो तीन साल में, अगर आप मार्केट के अंदर हो तो। इवन मेरी वीडियोस अगर आप रेगुलर देखते हो तो भी आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको मार्केट क्रैश के बारे में जो क्लैरिटी चाहिए थी वो मिल गई होगी। कहने का मतलब बस यही है कि इस टाइप के ग्रम्स मार्केट के अंदर आते रहते हैं, इस टाइप के करेक्शन मार्केट के अंदर आते रहते हैं, घबराने की जरूरत नहीं है। जो कॉइन अच्छे में मिल रहे हैं, जो कॉइन सस्ते में मिल रहे हैं, उनको एवरेज करो। ऑल्ट सीजन जब भी यहाँ पे रिकवरी रहेगा, जैसे कि आप ये देख सकते हो कि एक रिटर्स की ओर बढ़ रहा है ऑल्ट सीजन डोमिनेंस, तो कहीं ना कहीं ऑल्ट कॉइन्स भी हमें परफॉर्म करते हुए देखेंगे। बाकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर जल्दी मिलेंगे, तब तक गुड बाय, टेक केयर।